अगर ऐसा करोगे ना तो डेफिनेटली आप 90 अबव क्रॉस करोगे, और 90 अबव क्रॉस करेंगे ना तो स्कॉलरशिप मिलेगा, ठीक है, 80,000 मिलेगा पर ईयर। ध्यान में रखना, लालच, लोग कहते हैं कि लालच बुरी बला है, लेकिन मैं कहूँगा कि लालच एक कला है, ठीक है। तो लालच का इस्तेमाल करो यार ना, 80,000 is not a small amount, तो वो आपका बहुत कुछ काम हो सकता है उससे। कि अभी आप सिलेबस के पीछे मत भागो, अभी इसका पढ़ाई नहीं है ना तो सिलेबस के पीछे मत भागो आप, because अभी कम दिनों के अंदर वो कवर नहीं कर सकते, रादर देन आप इसके पीछे भाग सकते हो, क्योंकि यहाँ पे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वर्ड है। यहाँ पे पहले दो मॉडल क्वेश्चन पेपर के आंसर्स भी दिए गए ताकि आप उससे पढ़ाई भी कर सकते हो। सो हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग, स्वागत है आप सभी का। और आपको पता है कि आपके लिए एक इंपॉर्टेंट वीडियोस हम प्रोवाइड करते हैं, आपके लिए स्ट्रैटेजी वीडियोस और जो भी आपको स्टडी मटेरियल लगता है। आपको पता है कि Physics के पूरे पीडीएफ्स मतलब नोट्स के हैंड रिटन आपको हमारे Telegram Group पे मिल जाएंगे, Chemistry के भी नोट्स मिल जाएंगे आपको, Biology के भी नोट्स मिल जाएंगे, पीसीबी मतलब क्लास 12 का जो पीसीबी है Physics Chemistry Biology, उसके सारे पीडीएफ्स के नोट्स, हैंड रिटन नोट्स आपको वहाँ पे मिल जाएंगे हमारे ग्रुप के ऊपर, Telegram Group, जिसके ऊपर मैक्सिमम आपको प्रैक्टिस पेपर्स मिलेंगे। आपको हर एक इंपॉर्टेंट जो चीज़ें लगती है, सिलेबस चाहे सब कुछ आपको ग्रुप पे मिलेगा। जल्दी से ग्रुप पे ज्वाइन हो जाओ। और ये जो वीडियो हम आपके लिए बना रहे हैं ये है अपना मॉडल क्वेश्चन पेपर है। मॉडल क्वेश्चन पेपर का ये जो वीडियो है आप बहुत अच्छे तरीके से लाइक कर रहे हो, शेयर कर रहे हो वीडियो को, so thank you so much for that. And आपके लिए मतलब एक जो स्टूडेंट है उसने कमेंट किया कि सर हमको Physics, आपने Physics के दे दिए, हमको जो है वो मैथ के भी चाहिए, Chemistry के भी चाहिए, Biology के भी चाहिए, इंग्लिश के तो आपने दे दिए, तो बाकी सब आपको मिलेगा, Physics, Chemistry, math, Biology and English, पांचों भी आपका जो सब्जेक्ट है उसके ऊपर आपको मॉडल क्वेश्चन पेपर मिलेंगे। और जो आपका रीजनल सब्जेक्ट है, चाहे वो फिर मराठी हो या हिंदी हो, वो आप खुद करो, ठीक है। तो उनके जो है क्वेश्चन पेपर हमारे पास अवेलेबल नहीं है, लेकिन अवेलेबल होने के बाद हम आपको प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। तो अभी आज के वीडियो में हम देखेंगे Chemistry के मॉडल क्वेश्चन पेपर। तो यहाँ पे सिमिलरली वैसा ही है, चार आपको क्वेश्चन पेपर हम देंगे मॉडल क्वेश्चन पेपर, जिनके मैक्सिमम चांस है एग्जाम में आने के। और ये 75% सिलेबस के ऊपर बेस है, ये नवनीत ने निकाले हुए हैं, तो नवनीत की जो टीम है, एक्सपर्ट्स है, उन्होंने ये क्वेश्चन पेपर निकाला है। प्लस यहाँ पे आपको टाइम भी दिखाई दे रहा है, तो आपको आधा घंटा ज़्यादा मिलेगा, because जो वर्षा गायकवाड़ मैम ने कहा है कि आपको आधा घंटा ज़्यादा मिलेगा, सेल्फ सेंटर होगा, तो आप ध्यान में रखना अच्छे तरीके से, ठीक है। तो ये मॉडल क्वेश्चन नंबर 1 अभी हम देखते हैं। और एक ध्यान में रखना कि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो, because इससे भी इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको चैनल पे मिलने वाली है। तो सब्सक्राइब करके रखना, क्या पता है कि वो चीज़ आपसे दूर रह जाए। तो देखो, सबसे पहले model question paper 1, model question number 1 है अपना Chemistry का, Chemistry, ओके। सो टाइम आपको पता है कितना टाइम होता है, 3 घंटे, मतलब 3 आवर्स। लेकिन 3 आवर्स टाइम होता है, लेकिन अभी आधा घंटा आपको ज़्यादा है, मतलब 30 मिनट्स आपको ज़्यादा है, मतलब हो गया 3.5 घंटे, ओके। क्योंकि इस साल आपको 30 मिनट ज़्यादा दिए है, because pressure था, स्टूडेंट का पढ़ाई नहीं होता, इसलिए ज़्यादा थोड़ा टाइम मिलेगा, मतलब आप आराम से भी पेपर थोड़ा लिख सकते हो। उसके बाद आपको मार्क्स कितने मिलेंगे, 70 मार्क्स, और प्रैक्टिकल से कितने मिलते हैं, 30 मार्क्स। अगर वहाँ पे 30 मिल गया और यहाँ पे आपको 50 मिल गया तो कितने हो गए, एटी मार्क। तो ये जो एटी मार्क है वो आप अच्छे तरीके से जो है वो मतलब hundred out of eighty is not a bad, okay, hundred out of eighty mark अच्छे हैं, तो इसलिए एटी के अबो ही आपको लेना है। मतलब यहाँ पे सेवेंटी में से आप कितने लेते हो ये इंपॉर्टेंट है। प्रैक्टिकल में तो आपको मिल ही जाएंगे, ओके, मतलब हर किसी को ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी एट वो मिल जाएंगे, थर्टी मैक्सिमम स्टूडेंट को थर्टी मिलेंगे। तो यहाँ पे सेवेंटी में कितने आते हैं ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है और ये आपके खुद के ऊपर है, ठीक है। तो आपका प्रैक्टिकल थोड़ा, थोड़ा बहुत जो है कम ज़्यादा हुआ तो भी चल सकता है, लेकिन आपका थ्योरी में आपने अगर कुछ लिखा ही नहीं तो सामने वाला कैसे मार्क्स डालेगा। तो इसलिए आपको कुछ भी ब्लैंक नहीं छोड़ना है, लिखना है। तो ऐसा नहीं है कि फिर लिखेंगे तो कुछ भी लिखेंगे, कोई गाना ही लिख देंगे, ऐसा भी मत करना, ओके। तो यहाँ पे आपको सेक्शन वाइज है, जैसे कि आपने, मैंने Physics में आपको कहा था, Physics का जो वीडियो था उसके अंदर पूरा बताया था, section A, section B, section C और सेक्शन डी, चार सेक्शन होते हैं और चारों सेक्शन में टोटल क्वेश्चन जो है वो थर्टी वन क्वेश्चन होते हैं। और आपको यहाँ पे टेंशन लेने की बात नहीं, because और में ज़्यादा है। अगर आपका लास्ट का जो यहाँ पे सेक्शन डी होता है, यहाँ पे भी आपको क्या है, पांच क्वेश्चन दिए जाएंगे, पांच में से तीन ही आपको सॉल्व करने हैं, मतलब दो आप छोड़ सकते हो जो आपको नहीं आ रहे, या फिर जो आप अच्छी तरीके से नहीं लिख सकते, बाकी के तीन आप अच्छे तरीके से लिख सकते हैं तो वो दो को छोड़ दो, ठीक है। तो यहाँ पे आपके लिए क्या है कि ऑप्शन है, ओके, ऑप्शन है दूसरा लेने के लिए। तो इसलिए ऐसा नहीं है कि पाँच है तो पाँच ही सॉल्व करने पड़ेंगे, तो यहाँ पे आपका चांसेस है ज़्यादा मार्क्स लेने का, ठीक है। तो ये पूरा सिलेबस है आपका। देखो अभी सेक्शन ए स्टार्ट होता है आपके, देखो सबसे पहले यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन है जिसके अंदर आपको फिलिंग द ब्लैंक्स दिए जाएंगे। कितने दिए जाएंगे देखो आठ, ओके, ये आठ नौ नौ दस, ओके, पूरा दस फिलिंग द ब्लैंक्स आपको होगा क्वेश्चन नंबर वन के अंदर। तो ये दिए गए हैं। Chlorine react with the excess of fluorine to form, क्या फॉर्म करेगा वो आपको यहाँ पे लिखना है, ठीक है। एकदम अच्छी तरीके से ये एमसीक्यू है, इसके चांसेस ज़्यादा है, आप कर लो। चार मॉडल क्वेश्चन पेपर है, चार में से चार मॉडल क्वेश्चन पेपर, पेपर में से अगर कुछ आपको बीस तीस मार्क का भी आ गया तो भी आपका बहुत ज़्यादा फायदा हो सकता है, ठीक है। तो ध्यान में रखना अच्छे तरीके से। तो ये, ये जो पेपर निकाला है ये पिछले साल के क्वेश्चन को कंपेयर करके ही निकाला गया है। Then question number two, answer the following. यहाँ पे देखो आंसर द फॉलोइंग है आपको एट मार्क के लिए है और आपको एट है, मतलब एक मार्क का एक क्वेश्चन, ठीक है। उसके बाद सेक्शन नंबर बी में attempt any eight, any eight मतलब कौन से भी आठ आपको अटेम्प्ट करने पड़ेंगे। और दिए कितने हैं देखो, दिए कितने हैं थर्टीन, कितने दिए थर्टीन, मतलब ज़्यादा कितने हैं, ज़्यादा कितने हैं फाइव क्वेश्चन ज़्यादा है। मतलब कुछ अगर आपको इसमें से फाइव क्वेश्चन नहीं आ रहे तो उसको आप छोड़ सकते हो, because ये और में है, ऐसा ध्यान में रखना। पेपर इजी है, ठीक है, जो पढ़ाई करने वाला है उसको इजी है। और थर्टीन भी नहीं है, देखो फोर्टीन है, फोर्टीन में से सिर्फ आपको एट सॉल्व करना है, मतलब छः आपको और में है, छः मतलब ये तो near about forty percent, forty five percent और में हो गया ना ऑप्शन के साथ, ओके। उसके बाद देखो सेक्शन सी में एनी एट आपको अटेम्प्ट करने पड़ेंगे और दिए कितने गए हैं देखो फिफ्टीन से यहाँ पे देखो ट्वेंटी फाइव तक, मतलब ये यहाँ पे इलेवन क्वेश्चन है और सिर्फ आपको आठ यहाँ पे क्या करने हैं छोड़, मतलब लिखने हैं, मतलब तीन आप और में है, तीन कौन से भी आप और में छोड़ सकते हो, ओके। उसके बाद डी, तो ये सारा क्वेश्चन पेपर है। अभी पहला जो हमारा मॉडल क्वेश्चन पेपर है ये आपने देख लिया, अभी इसके आंसर देखते हैं। हम, हम आपको चार मॉडल क्वेश्चन पेपर देने वाले हैं, जिसमें से दो मॉडल पेपर क्वेश्चन के आंसर शीट भी आपके लिए है, ताकि आपको समझ में आए कैसे आंसर लिखने पड़ेंगे। ओके, सो नीचे देखो ये आंसर शीट है पूरा, आपको इसी तरीके से आपको प्रेजेंटेशन करना है। देखो प्रेजेंटेशन में क्या बात है, देखो यहाँ पे बहुत ही अच्छा लग रहा है, इजी इजी लग रहा है, ठीक है, तो देख सकते हो आप। और किसको कितने मार्क मिलेंगे वो भी यहाँ पे आपको दिया गया है, पूरा आप समझ सकते हो कि मतलब समझ लो एक टॉपर की एक आंसर शीट है, ये टॉपर का आंसर शीट है। ओके, तो ये टॉपर का आंसर शीट है, ऐसा आपको लिखना पड़ेगा। देखो आप कितना ईजी लग रहा है, ठीक है, देखो यहाँ पे कैलकुलेशन अच्छा, मतलब इजी इजी लग रहा है। और आपको जो है देखो इस तरीके से आप डब्बा मतलब हम बोल सकते हैं चार्ट कॉलम बना के लिख सकते हो, ठीक है। देखो आयोनिक सॉलिड, मॉलिक्यूलर सॉलिड दोनों और में ऐसा आपको लिखना पड़ेगा। ओके, देख सकते हो आप कितना इजी है। उसके बाद देखो ये पूरा होने के बाद एक लाइन छोड़ दिया है ताकि इजी लगे। ऐसा अगर आप पेपर लिखोगे, मुझे अभी देखो दो लोगों ने सरी के पेपर लिए, लेकिन एक ने प्रेजेंटेशन अच्छा किया, दूसरे ने प्रेजेंटेशन अच्छा नहीं किया, तो 80 80 मार्क का दोनों ने लिखा, लेकिन प्रेजेंटेशन इसने अच्छा नहीं किया ना तो इसको मिलेंगे 70 मार्क, और इसने प्रेजेंटेशन अच्छा किया ना तो इसको 80 के अबो मिल जाएंगे। क्यों? बिकॉज सामने वाला खुश हो जाता है। और इसमें क्या होता है कि वो जो है उसको पढ़ना नहीं आता अच्छे तरीके से, इसने लिखा गया है तो वो थोड़ा डिस्ट्रैक्ट हो जाता है, और इसलिए मतलब लास्ट में मार्क ज़्यादा क्यों डाले ये रीज़न नहीं उसके पास। इसका क्या है कि इसने आंसर जो है बहुत अच्छे तरीके से लिए, प्रेजेंटेशन अच्छे से किया है, उसका जो हैंड राइटिंग है, हैंड राइटिंग है वो अच्छा है, तो इसलिए एक रीज़न है कि ज़्यादा मार्क्स डालने का, तो वो रीज़न आपको क्रिएट करना आना चाहिए। तो ये यहाँ पे आंसर शीट है अपना पहला मॉडल क्वेश्चन पेपर का। तो अभी हम बढ़ते हैं अपने दूसरा मॉडल क्वेश्चन की तरफ, जो कि आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे। नीचे आप आओगे पीडीएफ में तो model paper question number two, paper number two दिखाई देगा Chemistry का। सिमिलरली वैसा ही पैटर्न है, क्वेश्चन अलग है, ठीक है। तो ये मॉडल क्वेश्चन पेपर टू, और लग, उसके बाद ही उसकी यहाँ पे देखो आप आंसर पेपर मिलेगा, आंसर शीट मिलेगी, ठीक है। तो ये आप आंसर शीट मतलब पहले दो मॉडल क्वेश्चन पेपर को सिर्फ आप पढ़ो, इसके अंदर एज मतलब आंसर कैसे लिखा है, क्या कैसा है, ओके। तो ये दोनों जब आप करोगे तो आपका प्रैक्टिस हो जाएगा, और उसके बाद ये दोनों आप कर लोगे तो देखो आप आंसर शीट ये दिखाई दे रही है आपको पूरी। उसके बाद ये थ्री और फोर इसके आपको आंसर्स नहीं दिए गए हैं, सिर्फ आपको क्वेश्चन है। मतलब आप क्या कर सकते हो, क्वेश्चन शीट ये इस्तेमाल करो, मार्केट से आंसर शीट ले आओ और उस पर लिखना शुरू कर दो, जैसे कि आपका मेन पेपर हो रहा है ऐसा समझकर, ठीक है। और ये चेक किससे करोगे आप, चेक करोगे अपने क्लास टीचर से, ओके। जो भी आपके Chemistry के सर है उससे आप चेक करोगे कि सर ये क्या सही है, इसके अंदर क्या मुझको बदलाव करने पड़ेंगे। अगर ऐसा करोगे ना तो डेफिनेटली आप 90 अबव क्रॉस करोगे, और 90 अबव क्रॉस करेंगे ना तो स्कॉलरशिप मिलेगा, ठीक है, 80,000 मिलेगा पर ईयर। ध्यान में रखना, लालच, लोग कहते हैं कि लालच बुरी बला है, लेकिन मैं कहूँगा कि लालच एक कला है, ठीक है। तो लालच का इस्तेमाल करो यार ना, eighty thousand is not a small amount, तो वो आपका बहुत कुछ काम हो सकता है उससे, ठीक है। तो ये देखो मॉडल क्वेश्चन नंबर थ्री, ये आपको दिखेगा। और उसके बाद ये मॉडल क्वेश्चन नंबर फोर, और जैसे कि आप मॉडल क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ पे देख पा रहे हो, ये पूरा आपके पास पेपर है। और लास्ट में कहूँगा कि यहाँ पे हम अपने जो है वो फोर मॉडल क्वेश्चन पेपर हमने देख लिए, जिसमें से दो मॉडल क्वेश्चन पेपर के आंसर दिए हैं और दो मॉडल क्वेश्चन के आंसर आपको सेल्फ जो है वो करने पड़ेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप ये पूरा पढ़ सकते हो। बहुत ही अच्छे इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन इसके अंदर लिए हैं। मैं एक चाहना, मैं आपको कहना चाहूँगा कि अभी आप सिलेबस के पीछे मत भागो, अभी इसका पढ़ाई नहीं है ना तो सिलेबस के पीछे मत भागो आप, बिकॉज अभी कम दिनों के अंदर वो कवर नहीं कर सकते, रादर देन आप इसके पीछे भाग सकते हो, क्योंकि यहाँ पे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वर्ड है। यहाँ पे पहले दो मॉडल क्वेश्चन पेपर के आंसर्स भी दिए गए हैं ताकि आप उससे पढ़ाई भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और लास्ट में बताना भूल ही गया कि इसकी पीडीएफ आपको मिलेगी हमारे Telegram Group के ऊपर, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जहां पे जाके आप पूरा जो है वो यहाँ पे वो पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay happy, stay motivate, thank you so much.